नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको BA 3rd year के 5th semester में आपका जो सब्जेक्ट है इकोनॉमिक यानी कि अर्थशास्त्र, उसके अंदर एग्जाम में कौन-कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन के बारे में बताऊंगा। सो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि BA 3rd year के 5th semester में इकोनॉमिक के अंदर जो भी क्वेश्चन आने वाले हैं उन आने वाले क्वेश्चन के बारे में आपको पता चल सके। तो ये बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं और इकोनॉमिक के अंदर एग्जाम में जो भी क्वेश्चन आने वाले हैं उन आने वाले क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग अति लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो अति लघु उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, समृद्धि दर क्या है। पहला प्रश्न कह रहा है कि समृद्धि दर क्या है, यहाँ पे आपको समृद्धि दर के बारे में बताना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, आर्थिक विकास की अवधारणा को स्पष्ट कीजिए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो आर्थिक विकास की अवधारणा है, यहाँ पे आपको आर्थिक विकास की अवधारणा को स्पष्ट करना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, निर्धनता का अर्थ बताइए। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है जो निर्धनता है उसका क्या अर्थ है, यहाँ पे आपको निर्धनता का अर्थ बताना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, भौतिक जीवन कोटि निर्देशांक को बताइए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो भौतिक जीवन कोटि निर्देशांक है, यहाँ पे आपको भौतिक जीवन कोटि निर्देशांक के बारे में बताना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, सतत विकास के लक्ष्य क्या है। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है जो सतत विकास है उसकी क्या लक्ष्य है, यहाँ पे आपको सतत विकास के लक्ष्य बताना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, रोजेनस्टीन के सिद्धांत की तीन मान्यताएं बताइए। छठा क्वेश्चन कह रहा है जो रोजेनस्टीन है उसके जो सिद्धांत है, यहाँ पे आपको रोजेनस्टीन के सिद्धांत की तीन मान्यताएं बताना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, लुईस मॉडल की केंद्रीय समस्या क्या है। सातवां क्वेश्चन कह रहा है जो लुईस मॉडल है, यहाँ पे आपको लुईस मॉडल की केंद्रीय समस्या के बारे में बताना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, अस्थायी जनसंख्या संरचना की स्थिति से क्या तात्पर्य है। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो अस्थायी जनसंख्या संरचना है उसकी जो स्थिति है, यहाँ पे आपको अस्थायी जनसंख्या संरचना की स्थिति के बारे में बताना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नौ क्वेश्चन दिया हुआ है, बाजार की विफलता के कारण बताइए। नौ क्वेश्चन कह रहा है जो बाजार है, यहाँ पे आपको बाजार की विफलता के कारण बताना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, स्वास्थ्य के महत्व पर संक्षेप में प्रकाश डालिए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है जो स्वास्थ्य है उसका क्या महत्व है, यहाँ पे आपको स्वास्थ्य का महत्व बताना है और संक्षेप में प्रकाश डालना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, गरीबी की विषम चक्र समझाइए। ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो गरीबी है, यहाँ पे आपको गरीबी की विषम चक्र समझाना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, अर्ध विकसित अर्थव्यवस्था की आर्थिक विशेषताएं बताइए। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो अर्ध विकसित अर्थव्यवस्था है, यहाँ पे आपको अर्ध विकसित अर्थव्यवस्था की आर्थिक विशेषताएं बताना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तेरहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, तकनीकी प्रगति के प्रकार बताइए। तेरहवां क्वेश्चन कह रहा है जो तकनीकी प्रगति है, यहाँ पे आपको तकनीकी प्रगति के प्रकार बताना है।
अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौदह क्वेश्चन दिया हुआ है, खाद्य सुरक्षा का अर्थ बताइए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो खाद्य सुरक्षा है उसका क्या अर्थ है, यहाँ पे आपको खाद्य सुरक्षा का अर्थ बताना है। वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पंद्रहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, विदेशी प्रत्यक्ष विनियोग की व्याख्या कीजिए। पंद्रहवां क्वेश्चन कह रहा है जो विदेशी प्रत्यक्ष विनियोग है, यहाँ पे आपको विदेशी प्रत्यक्ष विनियोग की व्याख्या करना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सोलहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, विदेशी पूंजी से क्या आशय है। सोलह क्वेश्चन कह रहा है जो विदेशी पूंजी है, यहाँ पे आपको बताना है कि विदेशी पूंजी से क्या आशय है, यानी कि विदेशी पूंजी के बारे में आपको बताना है। तो टोटल आपके सोलह क्वेश्चन हो गए जो आपसे अति लघु उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। अब आगे हम लोग लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे लघु उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, आर्थिक वृद्धि का अर्थ एवं परिभाषा दीजिए। पहला प्रश्न कह रहा है जो आर्थिक वृद्धि है, यहाँ पे आपको आर्थिक वृद्धि का अर्थ बताना है और आर्थिक वृद्धि की परिभाषा देना है। अब पहले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, राष्ट्रीय आय और वैयक्तिक आय में क्या अंतर होता है। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो राष्ट्रीय आय है और जो वैयक्तिक आय है, इन दोनों में क्या अंतर है। यहाँ पे आपको राष्ट्रीय आय और वैयक्तिक आय में अंतर बताना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, गरीबी का दुष्चक्र क्या है। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है जो गरीबी है, यहाँ पे आपको बताना है कि गरीबी का दुष्चक्र क्या है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, भारत में गरीबी उन्मूलन कार्यक्रमों की विवेचना कीजिए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम है, यहाँ पे आपको भारत में गरीबी उन्मूलन कार्यक्रमों की विवेचना करना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, वैश्विक भुखमरी सूचकांक क्या है। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है जो वैश्विक भुखमरी सूचकांक है, यहाँ पे आपको वैश्विक भुखमरी सूचकांक के बारे में बताना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, रोडान के बड़े धक्के के सिद्धांत का आधार क्या है। छठा क्वेश्चन कह रहा है जो रोडान है, यहाँ पे आपको रोडान के जो बड़े धक्के के सिद्धांत है, यहाँ पे आपको रोडान के बड़े धक्के के सिद्धांत का आधार बताना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, हायरोड डोमर मॉडल में अंतर बताइए। सातवां क्वेश्चन कह रहा है जो हायरोड डोमर मॉडल है, यहाँ पे आपको हायरोड और डोमर मॉडल में अंतर बताना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, भारत में जनसंख्या विस्फोट की समस्या का वर्णन कीजिए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो जनसंख्या विस्फोट की समस्या है, यहाँ पे आपको भारत में जनसंख्या विस्फोट की समस्या के बारे में बताना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नौ क्वेश्चन दिया हुआ है, अर्ध अथवा अल्प विकसित अर्थव्यवस्था को परिभाषित कीजिए। नौ क्वेश्चन कह रहा है जो अर्ध अथवा अल्प विकसित अर्थव्यवस्था है, यहाँ पे आपको अर्ध अथवा अल्प विकसित अर्थव्यवस्था के बारे में बताना है और उसकी परिभाषा लिखना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, नक्शे के विकास मॉडल की आलोचना कीजिए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है जो नक्शे हैं, यहाँ पे आपको नक्शे के विकास मॉडल के बारे में बताना है और उसकी आलोचना करना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, काल्डर मॉडल की व्याख्या कीजिए। ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो काल्डर मॉडल है, यहाँ पे आपको काल्डर मॉडल की व्याख्या करना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, अंतर्जात समृद्धि मॉडल की विवेचना कीजिए। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो अंतर्जात समृद्धि मॉडल है, यहाँ पे आपको अंतर्जात समृद्धि मॉडल के बारे में बताना है और उसकी विवेचना करना है।
अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तेरहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, बहुराष्ट्रीय निगमों के लिए सुझाव दीजिए। तेरहवां क्वेश्चन कर रहा है जो बहुराष्ट्रीय निगम है, यहाँ पे आपको बहुराष्ट्रीय निगमों के लिए सुझाव देना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौदहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, भारत में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश पर संक्षिप्त लेख लिखिए। चौदहवां क्वेश्चन कह रहा है जो प्रत्यक्ष विदेशी निवेश है, यहाँ पे आपको भारत में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश पर संक्षिप्त लेख लिखना है। तो टोटल आपके चौदह क्वेश्चन हो गए जब से लघु उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। अब आगे हम लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, आर्थिक विकास के मूल तत्व क्या है, आर्थिक विकास के निर्धारक तत्वों का उल्लेख कीजिए। पहला क्वेश्चन कर रहा है जो आर्थिक विकास है, यहाँ पे आपको सबसे पहले आर्थिक विकास के मूल तत्व बताना है, उसके बाद आगे आपको आर्थिक विकास के निर्धारक तत्वों का उल्लेख करना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, भारत सरकार द्वारा देश में गरीबी हटाने के लिए उठाए गए महत्वपूर्ण कदमों का उल्लेख कीजिए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो भारत सरकार है, यहाँ पे आपको भारत सरकार द्वारा देश में गरीबी हटाने के लिए उठाए गए महत्वपूर्ण कदमों का उल्लेख करना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, नेल्सन मॉडल की मुख्य बातों का वर्णन करते हुए बचने के उपाय बताइए। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है जो नेल्सन मॉडल है, यहाँ पे आपको नेल्सन मॉडल की मुख्य बातों के बारे में बताना है, उसका वर्णन करना है और उससे बचने के उपाय बताना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, आर्थिक विकास के हैरोड डोमर मॉडल की आलोचनात्मक व्याख्या कीजिए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो आर्थिक विकास के हायरोड और डोमर मॉडल है, यहाँ पे आपको हायरोड और डोमर मॉडल की आलोचना करना है और उसकी व्याख्या करना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, जनांकिकीय संक्रमण सिद्धांत की आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है जो जनांकिकीय संक्रमण है, यहाँ पे आपको जनांकिकीय संक्रमण सिद्धांत की आलोचना करना है और उसका मूल्यांकन करना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, एक विकासशील अर्थव्यवस्था की विशेषताओं को समझाइए। छठा क्वेश्चन कह रहा है जो विकासशील अर्थव्यवस्था है, यहाँ पे आपको एक विकासशील अर्थव्यवस्था की विशेषताओं को बताना है और उसको समझाना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, फाई तथा रेनिस की दोहरी अर्थव्यवस्था के सिद्धांत की संक्षिप्त में व्याख्या कीजिए। यह लुईस के असीमित पूर्ति सिद्धांत को किस प्रकार श्रेष्ठ है। सातवां क्वेश्चन कह रहा है जो फाई तथा रेनिस की दोहरी अर्थव्यवस्था का सिद्धांत है, यहाँ पे आपको फाई तथा रेनिस की दोहरी अर्थव्यवस्था के सिद्धांत की संक्षिप्त में व्याख्या करना है और बताना है कि जो लुईस के असीमित पूर्ति सिद्धांत है वह किस प्रकार से श्रेष्ठ है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, सामाजिक द्वैतवाद सिद्धांत की विशेषता को बताइए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो सामाजिक द्वैतवाद है, यहाँ पे आपको सामाजिक द्वैतवाद सिद्धांत की विशेषता बताना है। और अगले क्वेश्चन की बात कीजिए, सामाजिक द्वैतवाद सिद्धांत की विशेषता को बताइए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो सामाजिक द्वैतवाद है, यहाँ पे आपको सामाजिक द्वैतवाद सिद्धांत की विशेषता बताना है। अब वाली क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नौ क्वेश्चन दिया हुआ है, हिक्स की तकनीकी प्रगति को समझाइए। नौ क्वेश्चन कह रहा है जो हिक्स की तकनीकी प्रगति है, यहाँ पे आपको हिक्स की तकनीकी प्रगति को समझाना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, सोलो के नौ प्रतिष्ठित विकास मॉडल को समझाइए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है जो सोलो है, यहाँ पे आपको सोलो के नौ प्रतिष्ठित विकास मॉडल को समझाना है, यानी कि सोलो के जो नौ प्रतिष्ठित विकास मॉडल है उसके बारे में आपको बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, भारत में विदेशी पूंजी की भूमिका का मूल्यांकन कीजिए।
ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो विदेशी पूंजी है, यहाँ पे आपको भारत में विदेशी पूंजी की भूमिका के बारे में बताना है और उसके बारे में आपको मूल्यांकन करना है, उसके बारे में आपको बताना है। तो टोटल आपके ग्यारह क्वेश्चन हो गए जो आपसे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। तो इस वीडियो के अंदर मैंने आपको अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न तीनों तरह के प्रश्नों के बारे में बता दिया। सो आप इन तीनों तरह के प्रश्नों को नोट कर लीजिए और किसी किताब से सिरे से मिलाकर के याद कर लीजिए। तो दोस्तों आज इस वीडियो को मैं यहाँ पे स्किप करता हूँ, मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर किस सब्जेक्ट के ऊपर चाहिए। थैंक यू दोस्तों।